दिए हुए त्रिकोण के सदृश एक त्रिकोण बनाइए। उदाहरण, एक समकोण बनाइए जिसमें भुजाओं कर्ण के अलावा की लंबाई 4 सेंटीमीटर एवं 3 सेंटीमीटर है। फिर एक और त्रिकोण बनाइए जिसकी भुजाएँ दिए हुए त्रिकोण के तदनुरूप भुजाओं पाँच बटा तीन गुणा हैं। हल, निर्माण के चरण। प्रथम हम एक रेखा BC बराबर 5 सेंटीमीटर बनाते हैं। अब B पर BC से 60 अंश का कोण बनाते हुए एक अर्धरेखा BP बनाइए ताकि कोण PBC बराबर 60 अंश BP से BA बराबर 3 सेंटीमीटर काटिए एवं फिर A और C को जोड़कर DABC प्राप्त कीजिए। अब कोण B से होकर BC से उपयुक्त कोण बनाते हुए एक अर्ध रेखा BX बनाइए। BX पर 5 बराबर रेखांश BB1 बराबर B1 B2 बराबर B2 B3 बराबर B3 B4 बराबर B4 B5 बनाइए। अब B3 को C से जोड़ दीजिए। B5 से होकर बिंदु C प्रमुख पर BC से जुड़ने वाला B3C के समांतराल एक रेखा बनाइए एवं C प्रमुख से होकर B, BA से A प्रमुख पर जुड़ने वाला CA के समांतराल एक रेखा बनाइए। अतः DA dash BC dash अपेक्षित त्रिकोण है।